नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि मैनुअल स्कैवेंजर्स, इनकी जो जनगणना है वो शुरू कर दी गई है। फिलहाल मैनुअल स्कैवेंजिंग क्या होती है, देखिए आप यहाँ पर एक व्यक्ति देखिए, एक यहाँ पर आप देखिए इमेज में आप देख पाएंगे कि सीवर के अंदर अपने हाथों से गंदगी निकाल कर इस बाल्टी में डालेंगे। फिर यहाँ पर ये जो काम है किस तरीके का काम इन लोगों के द्वारा करवाया, इन लोगों के द्वारा किया जाता है और कौन सी कंडीशन के अंदर इनके द्वारा, देखिए प्रॉपर इनके ऊपर कोई इक्विपमेंट नहीं है इनके पास और अपने हाथों से ये काम कर रहे हैं, तो सोचिए इनकी हेल्थ पर कितना असर पड़ता है। तो यहाँ पर जो ये मैनुअल स्कैवेंजर की जो जनगणना की जा रही है, एक तरीके से जानेंगे इसके पीछे रीजन क्या है और ये जो जनगणना कर दी जाएगी इससे फायदे क्या-क्या होने वाले हैं जो इस तरीके के काम में लगे हुए लोग हैं उनको। फिलहाल वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो जनगणना करवाई जा रही है पूरे राष्ट्रव्यापी, यानी एक तो सर्वेक्षण किया जाएगा कि भाई यहाँ पर कितने कितने लोग लगे हुए हैं, उनकी जनगणना की जाएगी। जो सीवर और सेप्टिक टैंक में काम करने वाले जो सफाई कर्मी है उनकी जनगणना की जाएगी पूरे राष्ट्रव्यापी तौर पर। तो ये करेगा कौन? ये करवाया जाएगा ministry of social justice and empowerment के द्वारा। ध्यान रखना है कौन सी मिनिस्ट्री इसके अंदर काम कार्यरत है, ministry of social justice and empowerment. अब ये जो जनगणना की जा रही है इसके फायदे क्या होंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए ये जो एक्सरसाइज की जाएगी नेशनल, यहां पर देखिए Mechanised Sanitation Ecosystem नमस्ते की योजना है, उसके तहत ये एक तरीके की योजना को मतलब उसका एक हिस्सा है यहाँ पर। और ये जो काम है 500 अमृत शहरों के अंदर किया जाने वाला है, यानी ये जो योजना है वो 500 अमृत शहरों में आयोजित की जाएगी। अभी फिलहाल 500 शहरों में ही ऐसे समझिए 500 शहरों में ही आयोजित की जाएगी। ये अमृत का क्या मतलब होता है? Atal mission for rejuvenation and urban transformation, इसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी है। तो अभी फिलहाल 500 शहरों के अंदर ही ये जो है वो आयोजित की जाने वाली है। और ये जो योजना है 2007 के अंदर हमारे देश के अंदर एक योजना लागू की गई थी, self employment scheme for rehabilitation of manual scavengers. इस योजना के साथ इस योजना को मर्ज किया जाएगा, यानी कि जो national action plan for mechanised sanitation ecosystem जो नमस्ते स्कीम है, इस स्कीम के साथ इसको मर्ज किया जाएगा या फिर कहीं इसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। ये जो स्कीम है self employment scheme for rehabilitation of manual scavenger 2007 में इसकी शुरुआत की गई थी। अब अभी फिलहाल 500 शहरों में इसको लागू किया जा रहा है। इसके बाद जो है वो बड़े पैमाने पर या कहीं पूरे भारत के अंदर इसको बाद में एक तरीके से सर्वे किया जाएगा, पूरे भारत के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा। अब ये क्यों किया जा रहा है? देखिए देश भर में जो भी जो लोग इस तरीके के काम में मैनुअल स्कैवेंजिंग में काम में लगे हुए हैं, सफाई काम, सफाई अभियान के अंदर जो लगे हुए हैं, यहाँ पर उनकी पहचान की जाएगी। पहचान करने के बाद उनकी स्किल को इम्प्रूव किया जाएगा और फिर बाद में उनके लोन के लिए, ताकि उनको कभी लोन की जरूरत हो तो वहाँ पर उनको लोन प्रोवाइड कर दिया जाएगा, उनको सब्सिडी जरूरत हो तो सब्सिडी जाएगी, या फिर सरकारी जो उनको लाभ आसानी से मिल सके वो उन तक पहुंचाए जाएंगे। तो एक बहुत बढ़िया स्कीम है नमस्ते योजना। और भी हम जानेंगे इसके तहत और क्या क्या चीजें करने वाले हैं। अब नमस्ते योजना के बारे में बात करते हैं। देखिए दो हज़ार जुलाई जुलाई 2022 के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। नमस्ते योजना जो है वो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय और जो अभी मैंने आपके सामने Ministry of Social Justice and Empowerment, इन सभी मिनिस्ट्रीज के द्वारा एक संयुक्त रूप से शुरू की जा रही एक योजना है। इसका उद्देश्य जो है, जो असुरक्षित अनसेफ जो सीवर है, जो सेप्टिक टैंक है, इस तरीके के काम में जो लोग हैं लगे हुए हैं, उन उन काम को एक तरीके से प्रोहिबिट यानी बंद करना है। इन सभी कामों को यहाँ पर मक्के मशीन के द्वारा काम किया जाएगा। इस तरीके की एक योजना है। यहाँ पर लोगों को एक सीवर के अंदर नहीं उतारा जाएगा, उनको अपने हाथ से गंदगी उठाने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। ये सब चीजों के ऊपर प्रतिबंध लगाया जाएगा इस योजना के तहत। इसका उद्देश्य देखिए, भारत में जो सीवर के अंदर जो काम करने वाले जो लोग हैं सीवर सफाई में, उनकी जो मौत है उनकी उसको शून्य करना। अभी कितनी मौतें होती हैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। सभी सफाई कार्यों को कुशल श्रमिकों के द्वारा करवाया जाएगा और कोई भी सफाई कर्मचारी मानव मल को, यानी जो मानव मल है उसको सीधे अपने हाथ से नहीं उठाएगा। सफाई कार्यकर्ता में कार्यकर्ताओं को स्व सहायता समूह में एकत्रित किया जाता है और उन्हें सफाई उद्यम चलाने के, देखिए सफाई उद्यम एक स्कीम है भारत के द्वारा, इसके मतलब भारत सरकार के द्वारा। इसमें क्या होता है कि जो सफाई कर्मचारी है उसको इतना आ, मतलब कि एक तरीके से सक्षम बना दिया जाएगा कि उसके पास खुद की मशीन होगी, यानी वो खुद अपनी सफाई मशीन का मालिक होगा। इस तरीके का अधिकार उनको दिया जाएगा। देखिए सुरक्षित सफाई कार्य के प्रबंधन और निगरानी को सुनिश्चित करने के लिए अब जो भी लोग काम में लगे हुए हैं यहाँ पर, जो सफाई कार्यक्रम में, जो सफाई कार्यक्रम कार्यक्रम में कार्यक्रम क्या बोल रहा हूँ, सफाई कार्य के अंदर लगे हुए हैं लोग हैं, अब उनके ऊपर प्रॉपर मॉनिटरिंग की जाएगी नेशनल लेवल के ऊपर, स्टेट लेवल के ऊपर, लोकल बॉडीज के द्वारा प्रॉपर सर्वेक्षण किया जाएगा। और जो भी रजिस्टर्ड और जो कुशल सफाई कार्यकर्ताओं से ही सेवाएं लेने के लिए सफाई सेवा चाहने वालों की भी जागरूकता बढ़ाई जाएगी कि भाई आप जो रजिस्टर्ड हैं, जो कुशल हैं, जो मतलब ऐसे नहीं है कि जो अभी देखिए जो ठेकेदार हैं यहाँ पर वो अनस्किल्ड पर्सन को कुछ पैसे के लालच में और जो भी इंसान जिनके पास काम नहीं होता वो आ जाते हैं, फिर उनकी ही जीवन के ऊपर, उनके ही लाइफ के ऊपर खतरा आ जाता है। तो यहाँ पर कहा गया है कि जो रजिस्टर्ड हैं, रजिस्टर्ड जो लोग हैं, जो जिनको काम करना आता है, जिनके पास स्किल है, उन्हीं से सेवाएं लेना, सेवा, सेवाएं ली जाएं। ये जो जागरूकता है वो लोगों के बीच बढ़ाई जाएगी। अब गणना की आवश्यकता यानी जो जनगणना की आवश्यकता क्यों पड़ी? 2017 में जो मैनुअल स्कैवेंजिंग के कारण तीन सौ इक्यावन मौतें हुई। देखिए कोई छोटा आंकड़ा नहीं है, जो लोग सफाई काम कर रहे हैं, सीवर के अंदर उतर रहे हैं, उनका दम घुटने के कारण या फिर कहीं उनके कारण जो बीमारियां होती हैं उनसे तीन सौ इक्यावन जो है मौतें हो चुकी हैं। इसके उद्देश्य सफाई कर्मचारियों को पुनर्वास की प्रक्रिया सुव्यवस्थित करना, मतलब कि अब इस योजना के तहत ये काम बंद कर दिया जाएगा, लोगों को मैनुअल स्कैवेंजिंग बंद करवाई जाएगी। अब यहाँ पर जो लोग इस काम में लगे हुए हैं उनको दूसरा काम करवाया जाए, उनके द्वारा दूसरा काम उनको प्रोवाइड करवाया जाए, ये सब चीजें करवाई जाएंगी। इससे उनके लिए अपस्किलिंग की जाएगी, उनको अगर लोन की जरूरत है, सब्सिडी की जरूरत है, सरकारी लाभ की अगर उनको जरूरत है तो वो सब चीजें उन तक आसानी से पहुंचाई जाएं। और जो भी रजिस्टर्ड कर्मचारी हैं स्वच्छ उद्यमी योजना से उनको जोड़ा जोड़ा जाएगा। इससे क्या होगा कि जो श्रमिक हैं उनके पास खुद की सफाई मशीन होंगी, सफाई मशीन के वो खुद मालिक होंगे। सरकार ये सुनिश्चित करेगी कि जो नगर पालिका है, नगर पालिका स्तर पर उनको काम मिलता रहे। और ये जो योजना है स्वच्छ उद्यमी योजना, इसके दो फायदे हैं। एक तो ये कि मशीन जो कर्म जो सफाई कर्मचारी हैं उनकी आजीविका प्रदान होती रहेगी, उनके खुद की मशीन उनके पास हो जाएगी। एक जो भारत स्वच्छ अभियान है उसमें हम आगे बढ़ पाएंगे। तो यहाँ पर दो दो चीजें हो पाएंगी। अब बात करते हैं मैनुअल स्कैवेंजिंग क्या होती है। देखिए मैनुअल स्कैवेंजिंग हाथ से मैला उठाने को कहा जाता है, चाहे वो सार्वजनिक सड़क पर हो, चाहे वो सूखे शौचालय में हाथ से मानव मल को उठाने की बात हो, या सेप्टिक टैंक में या नालियों में या सीवर में सफाई करने की बात हो, ये एक डेफिनेशन होती है। भारत में मैनुअल स्कैवेंजिंग, यहाँ पर देखिए भारत के अंदर prohibition of employment as manual scavengers and their rehabilitation act 2003 है। इस एक्ट के द्वारा क्या किया गया था, किसी भी व्यक्ति को हाथ से सफाई हाथ से सफाई करने या ले जाने या निपटाने या भी कोई भी अन्य काम है इस तरीके को या मानव मल को निपटाने के प्रतिबंध है। बावजूद इसके ऐसा एक्ट है भारत के अंदर मैनुअल स्कैवेंजिंग में लोग लगे हुए हैं, हाथ से काम कर रहे हैं, मतलब कि सीवर के अंदर वो उतरते हैं, हाथ से गंदगी को हटा रहे हैं, बावजूद इसके ये सब चीजें चल रही हैं। ऐसा क्यों, अभी इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और इस एक्ट के द्वारा जो मैनुअल स्कैवेंजिंग में जो एक तरीके से अमानवीय प्रथा, यानी कि ये मानव को जो भी उसकी डिग्निटी है उसको नीचा करता है, उसके रूप में परिभाषित किया गया है। अब मैनुअल स्कैवेंजिंग का वर्तमान में प्रचलन है वो क्या क्या कारण है। एक तो उदासीन रवैया, देखिए कई सर्वेक्षण हुए उसमें पाया गया कि जो राज्य सरकारें हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट है, वो इस प्रथा पर रोक लगाने में एक तरीके से एक्टिव नहीं है। उनके अंदर एक तरीके से लैक ऑफ एक्टिवनेस देखा गया है कि भाई आगे आए और जो लोग इस तरीके के काम में लगे हुए हैं उनकी जान इसमें जा रही है, जो एक तरीके से उनकी जो डिग्निटी है वो कहीं ना कहीं उनको प्रभावित कर रही है। तो यहाँ पर उसको एक एक्टिव देखना चाहिए था सरकार को, वो वहां पर नहीं देखती है, मतलब वहां पर उनकी कोई निगरानी ही नहीं है।
और एक आउटसोर्सिंग के कारण मुद्दे हो रहे हैं। आउटसोर्सिंग का क्या मतलब हुआ? देखिए, ठेकेदारों को काम दे दिया जाता है कि वो सफाई का काम कराएंगे। अब ठेकेदार क्या करते हैं, लोगों को लेके आ जाते हैं। अब जब लोगों को लेके आते हैं तो वो अपने जो कर्मचारी हैं उनको उचित उपकरण, इक्विपमेंट वो प्रोवाइड नहीं करते। अब जिससे क्या होता है, दम घुटने के कारण लोगों की मौत हो जाती है। मौत होने के कारण जो ठेकेदार हैं, जो मौत हुई जो लोग हैं, जो मृतक जो हैं, उससे अपना नाता ही तोड़ लेते हैं। वो कहते हैं कि हम तो इसको जानते ही नहीं, वो इनकार कर देते हैं। एक आउटसोर्सिंग के कारण काफी ज्यादा मुद्दा आ रहा है। इसके अलावा सामाजिक मुद्दा यानी सोशल इशू। देखिए, एक जो हमारे देश के अंदर प्रथा, जाति प्रथा यानी वर्ग आय के विभाजन से प्रेरित है, जहां पर एक तरीके से भारत में जाति व्यवस्था से जुड़ा हुआ है, वहां पर यह माना जाता है कि जो निचली जाति जो लोग, निचली जो जातियां हैं वो इस काम को करेंगी। अभी आपके सामने एक आंकड़ा प्रस्तुत करूंगा कि मैनुअल स्कैवेंजिंग जो या सफाई कर्मचारी हैं उसके अंदर कितने जो, जो निचली जो जाति हैं, फिलहाल मुझे बोलना नहीं चाहिए, एक तरीके से मुझे बड़ा ही अजीब सा शब्द लगता है, जो हम कहेंगे कि जो एक सिस्टम बांट रखा है कि नीच जाति उच्च जाति, जो नीची जाति के अंदर जो लोग हैं वहां पर कितने ज्यादा लोग इसके अंदर कार्यरत हैं। 1993 में भारत में हाथ से जो मैल उठाने के उसको मतलब कि जो उसमें जो लोग कार्यरत हैं, एक तरीके से एक एक्ट आया था, India ban employment of people as manual scavengers. यहाँ पर एक एक्ट आया था, the employment of manual scavenger and construction of dry latrine prohibition act 1993। इसमें क्या किया गया था, इस काम को बंद कर दिया गया था, इसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया था। और इससे मैला ढोने वाले के लिए एक वैकल्पिक आजीविका, मतलब कि उनको एक अलग से काम प्रोवाइड करवाया जाएगा ताकि वो अपनी आजीविका चला सके। परिवर्तन और अकुशल श्रमिकों की कमी। अभी फिलहाल हमारे देश के अंदर जो कुशल कर्मी है, मतलब कि जिनके अंदर स्किल होनी चाहिए वो नहीं है, उनकी बहुत ज्यादा कमी देखने को मिलती है, जिससे क्या होता है कि मजदूरों का शोषण हो रहा है, उनकी जान जा रही है। अब हाथ से मैला ढोने की समस्या से निपटने हेतु अब तक क्या क्या कदम उठाए गए हैं। एक तो हमारे देश के अंदर एक एक्ट आने वाला है, अभी आया नहीं है, आएगा, अभी ये बिल है, ध्यान से रखिए, अभी विधेयक है, ये बिल है, ये एक्ट बना नहीं है। देखिए इसका नाम है the prohibition of employment as manual scavenging, manual scavengers and their rehabilitation amendment bill 2020। ये क्या करेगा, 2013 का जो एक्ट है, यहाँ पर देखिए 2013 का कौन सा एक्ट है, the prohibition of employment as manual scavenger and their rehabilitation act, इसके अंदर ये संशोधन करेगा। अब यहाँ पर जो ये संशोधन करेगा, फिलहाल इसको जान लेते हैं इसमें क्या क्या होने वाला है। यहाँ पर बोला गया है ये कंप्लीटली मैकेनाइज्ड सिस्टम कर देगा, जो सीवर है उनकी सफाई को, और ऑन साइट पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाया जाएगा, कंपनसेशन प्रोवाइड कराया जाएगा जो मैनुअल स्कैवेंजिंग के अंदर अगर किसी की डेथ होती है। और यहाँ पर इसमें अमेंडमेंट किया जाएगा 2013 के एक्ट के अंदर, जो मैंने आप लोगों को बताया गया, लेकिन अभी भी इसको मान्यता मंजूरी मिलनी बाकी है कैबिनेट से। अब बात कर लेते हैं 2013 का क्या एक्ट है। देखिए 2013 का जो एक्ट है, 1993 के अंदर जो एक्ट आया था उसको रिप्लेस किया गया था इस 2013 के एक्ट के द्वारा। इसमें क्या किया गया था, जो भी अस्वच्छ शौचालय हैं, खुली नालियां और गड्ढों में सभी मैनुअल स्कैवेंजिंग के सफाई को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था इस एक्ट के द्वारा। अब अस्वच्छ शौचालयों का निर्माण और रखरखाव अधिनियम 2013 भी लाया गया था, the building and Maintenance of Insanitary Latrine Act 2013। इसमें क्या किया गया था, जो अस्वच्छ शौचालय उनके निर्माण और रखरखाव और किसी को भी अपने हाथ से मैला ढोने के का, मैला ढोने के लिए काम पर रखने के साथ साथ सीवर सीवरों और सेप्टिक टैंक में जो खतरनाक सफाई के गैर कानूनी उसको घोषित किया गया था। एक ऐतिहासिक अन्याय, देखिए इट आल्सो प्रोवाइड, ये जो एक्ट है it also provide constitutional responsibility, constitutional एक रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोवाइड करवाई गई थी कि एक अल्टरनेट जॉब प्रोवाइड करवाई जाए जो इस तरीके के काम में जो लोग लगे हुए हैं उनको, जो काफी टाइम से उनका हिस्टोरिकल एक तरीके से देखा जाए इतने टाइम से उनको इस काम में घसीटा गया है, जो उनकी डिग्निटी है, जो उनका स्वाभिमान है, जो एक तरीके से इतने टाइम से उनसे छीना गया था, उनको कहीं ना कहीं जस्टिस मिल सके। एक हमारे देश के अंदर हत्याचार अत्याचार हत्याचार बोल रहा हूँ, अत्याचार निवारण अधिनियम यानी कि प्रिवेंशन ऑफ Atrocity Act आया था। देखिए प्रिवेंशन Atrocity Act जो आया था एक तरीके से सुरक्षा मिली थी उन लोगों को जो इस तरीके के काम में लगे हुए हैं। हमारे देश के अंदर 90% से जो अधिक लोग हैं वो अनुसूचित जाति के जो लोग हैं इस काम में जो लोग लगे हुए थे। अब उनको इस एक्ट के आने के बाद prevention atrocity prevention of atrocity act के आने के बाद उनको बहुत ज़्यादा सुरक्षा सुरक्षा मिली थी। कोई भी ऐसा नहीं है कि उनको अब कोई भी आके उनको जबरदस्ती ये काम नहीं करवाएगा, क्योंकि अब उनके पास एक एक्ट आ गया है, उनको उनकी सुरक्षा के लिए एक एक्ट आ गया था। अब सफाई कर्मचारी सफाई मित्र सुरक्षा चुनौती, इसके अलावा शहरी मामलों के मंत्रालयों द्वारा 2020 में विश्व शौचालय दिवस 19 नवंबर को जो मनाया जाता है पर लॉन्च किया गया था। सरकार द्वारा अप्रैल 2021 में सभी राज्यों के लिए सीवर सफाई को मशीनीकृत यानी मशीन के द्वारा ये काम किया जाएगा, चैलेंज फॉर ऑल की शुरुआत की गई थी। इसके साथ ही साथ यदि किसी व्यक्ति को किसी इमरजेंसी के अंडर किसी भी सीवर के अंदर जाना भी पड़ जाता है तो वहां पर वो उचित उपकरण, उसके पास इक्विपमेंट होने चाहिए, ऑक्सीजन सिलेंडर वो उपलब्ध कराए जाने चाहिए। स्वच्छ अभियान ऐप जो लॉन्च की गई थी, इसे अस्वच्छ शौचालयों और हाथ से मैला ढोने वालों की डेटा की पहचान और जियो टैग करने की विकसित किया गया था, ताकि अस्वच्छ शौचालयों को सैनिटरी शौचालय में बदला जा सके और हाथ से मैला उठाने वाले जो लोग हैं उनके जीवन की गरिमा प्रदान करने हेतु तो उनको पुनर्वास यानी और कोई काम उनको मिल सके, ये सब चीजें करवाई जा सके। और सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय 2014 के अंदर आया था, उस निर्णय में उन्होंने कहा गया था जो 1993 में सीवर के काम में जो मारे गए लोग हैं प्रत्येक व्यक्ति की पहचान की जाएगी ताकि प्रत्येक व्यक्ति के परिवार को मुआवजे के रूप में 10 लाख रुपए दिए जाएं। ये बहुत बड़ा एक जजमेंट था, 2014 में आगे, चौदह, 2014 में आया था। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए हमारे देश में वित्त पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा स्वच्छ स्वच्छ भारत मिशन, इसको टॉप प्रायोरिटी दी गई थी। अब टॉप प्रायोरिटी के तहत हमारे देश में जो शहर है उनको स्मार्ट सिटी के तौर स्मार्ट सिटी बनाना, उनमें शहरी विकास उपलब्ध कराना, तो अब इनसे जो धन इकट्ठा होना था तो जो मैला ढोने वाले, जो मैनुअल स्कैवेंजिंग के काम में जो लोग हैं, एक तरीके से इस पैसे को यहाँ पर जो इस तरीके के काम में लगे हुए लोग हैं उनको बाहर निकालने में करवाया जा सकता है। अब मैला ढोने के पीछे जो एक तरीके से ये जानना होगा कि ये एक तो एक नॉलेज करना होगा कि ये सब चीज़ें अभी भी चल रही हैं। इसके अलावा ये समझना होगा कि इसको अभी भी कास्ट सिस्टम के साथ जोड़ा जोड़ा जा रहा है तो इसको कैसे दूर किया जा सकता है और क्यों जोड़ा जा रहा है, ये सब चीज़ें हमें करनी होंगी, पहचान करनी होगी। और राज्य को और समाज को इस मुद्दे पर एक्टिव रूप से पार्टिसिपेट करना होगा और सही आकलन करना होगा और उसके बाद इस प्रथा को समाप्त करने के लिए जो भी संभावित विकल्प हैं उन पर गौर करने की आवश्यकता है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की पीडीएफ जो मैं आप लोगों को बता चुका हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.